इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि हमारा investment banking का course किन बच्चों के लिए बना हुआ है जैसे कि इसमें word है investment banking ना investment banking का मतलब क्या है investment banking का मतलब है कि आप किसी और के पैसे को manage करना चाहते हो तो अगर आप ऐसे बंदे हो जिसको लोगों का पैसा manage करने में मज़ा आता है तो मैं आपको बोल सकता हूँ कि हाँ ये course आपके लिए बना है generally जो मारे पास बच्चे आते हैं वो commerce background से आते हैं जिन्होंने BCOM करा आता है, BBA करा आता है, CFA करा आता है, FRM करा आता है Master's in Finance करा आता है, MBA करा आता है यहां पर आके हम उनको क्या सिखाते हैं अब उनको जो चीज उन्होंने औरेडी सीखी हो ही हैं उनको सिर्फ प्राक्टिकल वे में सिखाने की कोशिश करते हैं So, अगर आप एक ऐसे बच्चे हैं, जो लोगों के पैसे को मैनेज करना चाहते हैं Financial Modeling सीखना चाहते हैं इस शेर का भाव मार्केट में क्या होना चाहिए That is Valuation सीखना चाहते हैं या बैंक में काम करना चाहते हैं As a Credit Manager कि किसी बंदे को लोन देना है या नहीं देना तो मैं अपको बोलूँगा ये कॉर्स आप भच्चों के लिए बना है जहां पर हम ये सारी चीजा आपको क्या करने वाले हैं स्टार्टिंग से लेके एंडब तक सिखाने वाले हैं यहां पर एक बार जो मेरा कोर्स ओवर हो जाता है तो हमारी टीम आपको mock interviews के लिए prepare करती है हम आपके resumes prepare करते हैं और finally हम आपको companies के पास भेजते हैं जहां पर companies आपको interview लेके decide करती हैं कि वो आपको select करना चाती है या नहीं So in nutshell, if you are a commerce graduate and if you are a person जो interested है लोगों के पैसे को manage करने में लोगों के पैसे को grow करने में तो यह course आपके लिए बना है ठीक है? Thank you